Associated general limited AJL company के मामले में आज राहुल गांधी कांग्रेस के नेता, इन्हें ED ने बुलाया था और इस बात के ऊपर पूरे देश में कांग्रेस ने हंगामा खड़ा करके ये प्रयास किया कि मानो उनको विक्टिमाइज किया जा रहा है, किंतु एजेएल ये कंपनी 1930 में तैयार हुई थी। भारतीय स्वातंत्र संग्राम को एक न्यूज़पेपर, एक मुखपत्र चाहिए, इस दृष्टि से स्वतंत्र संग्राम सेनानियों ने एजेएल की स्थापना की थी। 5000 स्वतंत्र संग्राम सेनानी एजेएल के शेयर होल्डर्स थे, उन्हीं की मालकियत एजेएल के ऊपर थी। 2010 में श्रीमान राहुल गांधी जी, इनके परिवार ने यंग इंडिया नामक एक कंपनी तैयार की और पूरे एजेएल के शेयर्स और उसकी 2000 करोड़ रुपए की संपत्ति ये यंग इंडिया इस कंपनी को हैंडओवर कर दी गई, उसमें ट्रांसफर कर दी गई। मात्र 5 लाख रुपए खर्चा करके यंग इंडिया कंपनी शुरू की गई थी और स्वतंत्र संग्राम सेनानियों के मालकियत की एजेएल को और 2000 करोड़ की उसकी संपत्ति को उन्होंने हथिया लिया। इसके ऊपर जब कोर्ट में सुनवाई हुई तो दिल्ली हाईकोर्ट ने इसमें निर्णय देते समय कहा कि एजेएल और यंग इंडियन के बीच जो शेयर ट्रांसफर हुआ है वो भ्रष्टाचार से प्रेरित है और उनकी टिप्पणी थी, the entire transaction of transferring the shares of AJL to Young India was nothing but a clandestine and surreptitious transfer of the lucrative interest of Young India. सीधे सीधे इसको भ्रष्टाचार से प्रेरित ये हाई कोर्ट ने बताने के बाद ED ने इसमें कार्रवाई शुरू की। होना तो ये चाहिए था कि जो हमारे स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों ने तैयार की हुई कंपनी है, ये राष्ट्रीय धरोहर है, इसका राष्ट्रीयकरण होना चाहिए था, ये राष्ट्र के नाम होनी चाहिए थी, लेकिन उसकी 2000 करोड़ की संपत्ति पर आंख रख के उसको जिस प्रकार से राहुल गांधी और उनके परिवार ने हथियाया, मैं ऐसा मानता हूं कि एक प्रकार से बहुत बड़ी लूट है और इसी के कारण इस प्रकार से उनको बुलाया गया है। जो कांग्रेस पार्टी ये दिखाने का प्रयास कर रही है कि एजेंसियां उनको विक्टिमाइज कर रही है, बिल्कुल गलत है। बिल्कुल सीधे-सीधे सबूत इसमें दिखाई पड़ते। एक और बात, दिल्ली में एक पोस्टर दिखने को मिला जिस पर वो कहते हैं मैं राहुल गांधी हूं, मैं सावरकर नहीं हूं, मैं माफी नहीं मांगूंगा। swantryavir savarkar ने देश के लिए, देश की स्वतंत्रता के लिए 11 वर्ष अंडमान के सेलुलर जेल में कोल्हू चलाया। उनके जितना लंबा समय कोई भी स्वतंत्र संग्राम सेनानी काले पानी के लिए जेल में नहीं रहा और ऐसे सावरकर को अपमानित करते हुए और स्वतंत्र संग्राम सेनानियों की कंपनी को हड़प कर 2000 करोड़ का भ्रष्टाचार करने वाले, ये मैं तो ऐसा मानता हूं कि सावरकर जी का अपमान करने के लिए देश की माफी मांगे।
क्या जिस तरीके से मुंबई के भीतर तमाम हजारों की संख्या में कांग्रेसी उतरे और उन्होंने कहा कि एजेंसियों का इस्तेमाल चुनाव से लेकर के जो इनके विपक्ष की बात करता है, जो इनको रोकता है, उन सब के ऊपर किया जा रहा है।
मैंने बहुत साफ शब्दों में अभी बताया कि एजेएल की 2000 करोड़ की संपत्ति, स्वतंत्र संग्राम सेनानियों की संपत्ति अपनी 5 लाख रुपए की कंपनी खोलकर हड़पने का काम राहुल गांधी जी और उनके परिवार ने किया। यह स्पष्ट रूप से जब हाईकोर्ट में एस्टेब्लिश हुआ उसके बाद एजेंसियां काम कर रही है। इस देश में आम आदमी के लिए एक न्याय और गांधी परिवार के लिए दूसरा न्याय नहीं हो सकता। कोई भी भ्रष्टाचार करता है तो उसके ऊपर कार्रवाई होगी, एजेंसियां करेगी। कांग्रेस जितना विक्टिम कार्ड खेले, ये कार्रवाई हाईकोर्ट के निर्णय के बाद हो रही है और पुख्ता सबूतों के साथ हो रही है।